नमस्कार, स्वागत है सभी anganbadi बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसा कि आप सभी anganbadi बहनों को मालूम होगा कि ये जो पोषण ट्रैकर ऐप है, उस पोषण ट्रैकर ऐप में अगर आप लोग कोई भी कार्य करने जाती हैं, जैसे कि बेनिफिशरी रजिस्ट्रेशन करना हुआ या फिर ग्रोथ मॉनिटरिंग करना हुआ या अन्य किसी भी प्रकार के आप लोग कार्य करते हैं पोषण ट्रैकर ऐप में, तो आप लोग देख रहे होंगे कि काफ़ी दिनों से पोषण ट्रैकर ऐप बहुत ही स्लो काम कर रहा है। आपका जो डेटा है वो जल्दी से सबमिट नहीं हो पाता है। तो आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपका ये जो पोषण ट्रैकर ऐप है वो फास्ट कैसे काम करेगा। तो इसी के बारे में आपको आज स्टेप बाय स्टेप जानकारी देने वाला हूं कि आप लोग अपने पोषण ट्रैकर ऐप को फास्ट कैसे कर सकते हैं। और आप सभी को इस वीडियो में बताऊंगा कि जो टी एच आर वाले बच्चे की कैटेगरी है, जैसे कि तीन से छः साल वाले बच्चे को हम लोग पोषण ट्रैकर ऐप में टी एच आर का जो डाटा है उसको भरते थे, उस टी एच आर को पोषण ट्रैकर ऐप से हटा दिया गया है। जैसे कि हमने इसके बारे में आपको दो दिन पहले ही वीडियो में बताया था कि विभाग की तरफ से इसका लेटर जारी किया गया है कि जो तीन से छः साल वाले बच्चे हैं उनका टी एच आर नहीं होगा, उनका ओ टी पी सत्यापन नहीं किया जाएगा। तो इस पोषण ट्रैकर ऐप से भी उसको उस लिस्ट को हटा दिया गया है। तो आप लोग वीडियो में बने रहिए, वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देख लीजिएगा ताकि आपको पोषण ट्रैकर ऐप से जुड़ी कोई भी परेशानी न हो। तो जैसे कि आज फिर से एक नया अपडेट आ चुका है पोषण ट्रैकर ऐप में, और ये अपडेट है टेन पॉइंट सिक्स का। तो अभी तक आपने इस टेन पॉइंट सिक्स का अपडेट नहीं किया है तो जल्दी से आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप का जो नया वर्जन आया है टेन पॉइंट सिक्स को, उसको जल्दी से आप लोग अपडेट कर लीजिए। अपडेट कैसे करना है, जैसे कि यहाँ पे प्ले स्टोर का ऑप्शन दिया गया है, प्ले स्टोर पे आपको क्या करना है, आ जाना है। प्ले स्टोर पे आने के बाद आपको पोषण ट्रैकर लिख के सर्च कर लेना है। सर्च जैसे ही करेंगे तो ये जो आपका यहाँ पे ओपन दिखा रहा है, यहाँ पे आपका लिख के आएगा अपडेट। तो अगर आपने अपडेट कर लिया है तो आपका पोषण ट्रैकर ऐप फास्ट काम कर रहा होगा। अगर अपडेट नहीं किए हैं तो, तो इस पोषण ट्रैकर ऐप को आप लोग जल्दी से अपडेट कर लीजिए। यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट कर लिया है। आपको क्या करना है, उस ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक करके पोषण ट्रैकर ऐप पे आ जाना है। अब देख सकते हैं कि पोषण ट्रैकर ऐप का ये जो अपडेट है इसमें कैसे फास्ट काम करेगा। जैसे कि यहाँ पे बेनिफिशरी वाला जो ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका जो यहाँ पे डाटा पहले आ, स्लो काम करता था, अब यहाँ पे एकदम फास्ट काम करने लगा है। किसी भी कैटेगरी को आप लोग ओपन करेंगे तो वो एकदम जल्दी से खुलने लगेगा। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने बेनिफिशरी वाले पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद ही यहाँ पे सभी डाटा दिखाने लगा। पहले इस प्रकार का डाटा नहीं दिखा रहा था, स्लो काम कर रहा था, लेकिन अब जो है कि ये ऐसा नहीं है, अब जो है कि फास्ट काम करने लगा है। जैसे किसी भी कैटेगरी को हम लोग ओपन करते हैं तो उसका जो लिस्ट है वो एकदम आ, क्लिक करते ही आपका जो लिस्ट है वो आपके सामने आ जाएगा।
तो देख सकते हैं इस प्रकार का जो नया वाला अपडेट है वो काफ़ी अच्छा अपडेट आया हुआ है कि अब कोई भी कार्य आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप में करेंगे तो उसमें आपको परेशानी नहीं होगी। हालांकि कभी-कभी ऐसा होता है कि जो सर्वर का प्रॉब्लम होता है तो इससे आपका जो पोषण ट्रैकर ऐप है वो कभी-कभी स्लो काम करेगा, लेकिन इस अपडेट के आ जाने के बाद आपका पोषण ट्रैकर ऐप काफ़ी फास्ट हो चुका है। अब आप लोग कोई भी डाटा जो है कि जल्दी से सबमिट कर पाएंगे। और साथ ही साथ यहाँ पे देख सकते हैं कि जो तीन से छः साल वाला कैटेगरी आप लोग देख रहे हैं, इस तीन से छः साल वाले कैटेगरी में जो टी एच आर का ऑप्शन है उसको यहाँ से हटा दिया गया है। जैसे कि तीन से छः साल वाले बच्चे की कैटेगरी को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद यहाँ पे जो थ्री डॉट का आइकॉन दिख रहा है इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे जो दिया गया है add growth and nutrition details, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं यहाँ पे देख सकते हैं कि पोषक हस्तक्षेप का जो ऑप्शन देख रहे हैं, टी एच आर का जो ऑप्शन यहाँ पे दिखा रहा था वो टी एच आर का ऑप्शन यहाँ से हटा दिया गया है। जैसे कि यहाँ पे छः माह से तीन साल वाले बच्चे की जो कैटेगरी है उसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे जो थ्री डॉट का ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद क्लिक करने के बाद ग्रोथ एंड न्यूट्रिशन डिटेल्स पे क्लिक करेंगे और पोषक हस्तक्षेप पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि इस इस वाले कैटेगरी में यहाँ पे टेक होम राशन का जो ऑप्शन दिया गया है वो अभी छः से तीन साल वाले बच्चे का दिया गया है और तीन से छः साल वाला जो बच्चे की कैटेगरी है वहाँ से इस टी एच आर वाले ऑप्शन को हटा दिया गया है। तो यहाँ पे कुल मिला के बात करते हैं कि जो भी पोषण ट्रैकर ऐप में anganbadi बहनों को समस्याएं हो रही थी कि जो डाटा है वो जल्दी ओपन नहीं होता है, तो ऐसे में आपका जो अब पोषण ट्रैकर ऐप है वो काफ़ी फास्ट काम करने लगा है। जैसे कि होम विजिट पे क्लिक करते हैं तो होम विजिट वाले में भी जो भी लाभार्थी हैं उनका डाटा ओपन करेंगे तो आपका डाटा एकदम फास्ट में ओपन होने लगेगा। तो इस प्रकार से जो नया वाला अपडेट है इसके बारे में हमने आपको जानकारी दे दिया है। तो आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, और कोई इसमें नया अपडेट नहीं है। और कोई नया अपडेट आता है तो आपको इस चैनल के माध्यम से ज़रूर दी जाएगी। आज की ये वीडियो आप सभी को कैसा लगा, वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।